बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी family physician doctor Kausar health care channel से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और जो लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं उनका हम बेहद शुक्रिया अदा करते हैं। बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक है misconceptions in pregnancy. तो हमारे पास बहुत सारे मरीज़ आते हैं और वैसे भी एवरीडे लाइफ में देखने को मिलता है कि जब भी कोई ख़ातून प्रेग्नेंट होती है तो उसकी फैमिली में बहुत सारे लोग उसको तरह तरह के मशवरे देते हैं। कोई खाने के बारे में मशवरा देता है, कोई रेस्ट करने के बारे में मशवरा देता है, कोई उसको एक्सरसाइज से स्टॉप करता है। तो आज हमने सोचा कि क्यों ना इस तरह की कई misconceptions जो हैं उनको दूर किया जाए। सबसे पहले diet के बारे में misconceptions की बातें कर लेते हैं। तो उसमें जो सबसे पहले चीज़ आती है वो उसको कहा जाता है कि अब आपने ज़्यादा खाना है। तो ज़्यादा क्या खाना है कि जी आप क्योंकि आप अकेली नहीं हैं, आप दो लोग हैं, आपको दो हिस्से का खाना है। तो ऐसी सूरत में ये पता होना चाहिए कि एक balanced diet जो है वो pregnancy में ज़रूरी है, क्योंकि आपको फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर में सिर्फ थोड़ी सी calories एक्स्ट्रा चाहिए होंगी, सेकंड में तकरीबन 300 और आखिरी सेमेस्टर में 500 calories की एक्स्ट्रा ज़रूरत होगी। तो इसके लिए आपने क्वांटिटी इंक्रीज़ नहीं करनी बल्कि diet की क्वालिटी जो है उसको इंक्रीज़ करना है। यानी उसके अंदर आपके कार्बोहाइड्रेट्स हो, प्रोटीन हो, फैट हो, फाइबर हो, विटामिन्स एंड मिनरल्स हो, तो ये आपकी balanced diet है। क्योंकि देखा यह गया है कि बेचारी खातून को इतना खिलाते हैं कि बाद में उसका वेट जो है उसको रिड्यूस करना मुश्किल हो जाता है। और दूसरा ये कि वेट ज़्यादा होने से pregnancy के दौरान भी, डिलीवरी में भी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं। इसलिए आप जो है खाने की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं करनी, आपने क्वालिटी को इम्प्रूव करना है। सेकेंडली ये देखा गया है कि बहुत सारी चीज़ों के लिए ये कह दिया जाता है कि ये गर्म है चीज़ें, मसलन आम है, फ़िश है, अंडा है। एक दफ़ा मुझे याद आया कि हमारी क्लिनिक पर एक लेडी आई तो उनको pregnancy थी और ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई थी, कोई एट्थ नाइन्थ वीक होगा। तो साथ उसकी सास थी और सास जैसे दरवाज़े से एंटर हुई है, उन्होंने ज़ोर ज़ोर से कहना शुरू कर दिया कि मैं इसको कहती थी आम ना खाओ, अभी देखो इसको क्या मसला हो गया है। वो अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए आई थी। जब उनकी अल्ट्रासाउंड करके देखा गया तो बेबी की ग्रोथ नहीं हुई हुई थी, इसलिए उसको ब्लीडिंग होगी, उसको आम खाने से ब्लीडिंग नहीं हुई। अब देख, अगर देखें तो आम एक अच्छा फल है और इसके अंदर अच्छे आपके विटामिन्स वगैरह और ग्लूकोज मौजूद होता है। अगर आप एक से दो ले लेंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और इसी तरह से अंडा है जो कि प्रोटीन का बहुत बड़ा सोर्स है, आप दो से तीन दफ़ा हफ़्ते में अंडा ले सकते हैं। ये गर्म नहीं होता, इसको अपने ज़हन से निकाल दें। इसी तरह से फ़िश है, फ़िश के अंदर भी बहुत अच्छी प्रोटीन होती है, आयोडीन वगैरह होती है। इसके अलावा ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो कि आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। फ़िश को भी आप दो से तीन दफ़ा हफ़्ते में ले सकते हैं, ये गर्म नहीं होगी। इसी तरह से ऑरेंज और ग्रेप फ्रूट जो है उसके लिए भी मना कर दिया जाता है कि ये ठंडे होते हैं, अबॉर्शंस कॉज करते हैं। हालांकि इनके अंदर जो है विटामिन सी होती है और विटामिन सी जो है वो आपकी आयरन की एब्जॉर्प्शन के लिए बहुत ज़रूरी होती है। इसी तरह से दूध दही के बारे में बहुत कुछ कहा जाता है। एक तो ये कहा जाता है कि जो दूध और दही है इसको खाने से आपको रेशा हो जाएगा, यानी चेस्ट की कंजेशन हो जाएगी। दूध दही कैल्शियम का एक बहुत बड़ा सोर्स है और आपके बेबी की बोन्स को डेवलप करने के लिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी है। इसलिए कम अज़ कम कम अज़ कम जो है वो एक से दो दफ़ा आप दूध लें और दही भी अगर थोड़ी मिकदार में ले लें तो वो आपको रेशा नहीं करेगा। इसी तरह से कुछ लोग जो हैं वो ये कंप्लेन करते हैं कि हमारी सास ये कहती है कि इसको दूध के अंदर देसी घी डाल के लें, जबकि उनका पीने का भी कई दफ़ा मूड नहीं होता। तो देसी घी जो है वो आपको फ़ैट दे रहा है, वो आपको calories दे रहा है, लेकिन आपको न्यूट्रिशन नहीं दे रहा। तो अगर आपने देसी घी इस्तेमाल करना है तो इस बेहतर ये होगा कि आप उसको सालन में थोड़ा सा डाल लें और इसके अलावा उस देसी घी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से कुछ लोग ये समझते हैं कि जी सफ़ेद चीज़ें खाने से बच्चा गोरा होगा, काली चीज़ें खाने से बच्चा काला होगा। यानी कुछ लोग कॉफ़ी और चाय को काली चीज़ समझते हैं और इसलिए वो छोड़ देते हैं। थोड़ी बहुत चाय लेना और थोड़ी बहुत कॉफ़ी लेना बिल्कुल बेहतर है, आप इसको बिल्कुल छोड़ें नहीं। और बच्चे का जो रंग है वो उसकी जेनेटिक्स पर डिपेंड कर रहा है, वो दूध दही या चाय कॉफ़ी पर डिपेंड नहीं करता। इसलिए इन चीज़ों का बच्चे से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह से pregnancy में बहुत सारे लोगों को फूड क्रेविंग्स होती हैं, यानी उनका ऐसी चीज़ें खाने को दिल करता है जो कि फूड आइटम्स नहीं होती। मसलन कोई मिट्टी खाना शुरू कर देता है, कोई आइस खाना शुरू कर देता है, तो ये समझा जाता है कि ये बच्चे की वजह से है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप उस लेडी का ब्लड हीमोग्लोबिन ज़रूर चेक कराएं, क्योंकि आयरन डेफिशिएंसी में भी फूड की ऐसी ही क्रेविंग होती है। बाज़ दफ़ा ये देखा गया है कि कुछ ख़वातीन को वॉक करने का बड़ा शौक़ होता है, लेकिन जैसे ही वो प्रेग्नेंट होती हैं उनको कह दिया जाता है कि अब तुमने आराम करना है, अब तुम वॉक नहीं कर सकती। तो ऐसा हरगिज़ नहीं करें। आप रोज़ाना थर्टी मिनट्स की वॉक आराम से कर सकती हैं और मॉडरेट एक्सरसाइज pregnancy में आप बिल्कुल खुले होके कर सकती हैं। इसका बेबी से कोई लेना देना नहीं है और इस मिथ को अपने ज़हन से निकालिए। पोस्ट डिलीवरी बहुत दफ़ा देखा गया है कि ख़ातून को पानी पीने से मना कर दिया जाता है कि आपका पेट फूल जाएगा, तो अगर वो पोस्ट डिलीवरी पानी नहीं पिएगी तो उसने बच्चे को फीड करानी है, कैसे वो ब्रेस्ट मिल्क जो है वो आएगा। इसी तरह से pregnancy में बहुत बहुत सारी सिम्टम्स के अलावा एक ये भी सिम्टम अक्सर होती है कि जो हार्ट बर्न होता है, डाइजेशन में मसला होता है, क्योंकि इंटेस्टाइन की मोटिलिटी जो है वो कम हो जाती है। तो ऐसे में बहुत सारे लोग जो हैं वो उस ख़ातून को सेवन अप कहते हैं पिए कि इससे डाइजेशन होगी और गैस जो है वो पेट में से निकल जाएगी। तो आप ये ज़हन में रखें कि वो जो गैस है वो सेवन अप की है, क्योंकि सेवन अप एक कार्बोनेटेड ड्रिंक है। Pregnancy में कार्बोनेटेड ड्रिंक जो है वो डिहाइड्रेशन कॉज करती है, जो कि हामला ख़ातून के लिए सही नहीं है। उम्मीद है आज की वीडियो से आपकी pregnancy में जो misconceptions होती हैं वो काफ़ी हद तक दूर हो गई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आए शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।